नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और जी ये देखो यहाँ पे आरू लेटी हुई है और इसको खांसी हो रही है। खांसी इसको ऐसी होती है जैसे कमी होती है खांसी तो इसकी पसलियाँ चल जाती हैं, जैसे धड़कन सी बढ़ जाती है। ये उसको हो ही रहता है, मतलब एक महीने में कभी कभी हो जाता है एक महीने से ऊपर, वरना अभी पीछे से हुआ था इसको पंद्रह बीस दिन पहले, और तब भी इसकी दो तीन दिन की छुट्टियाँ लग गई थी। और आज तो शाम के टाइम हुआ था, मतलब इसे थोड़ी बहुत हल्की फुल्की खांसी हो रही थी, तो पापा जी जब भी दवाई लेके आ गए थे। और रात को पूरी रात सोई नहीं है, ना ना ये सोई और ना मैं सोई, दोनों माँ बेटी जागते रहे। वैसे तो ये बिल्कुल परेशान नहीं करती, जैसे सो जाती है एक बार और फिर मतलब उठती नहीं, जैसे बाथरूम वगैरह जाना होता है कभी कभार तब उठती है, वरना छोटी सी से ही ऐसे ही करती है, बिल्कुल परेशान नहीं करती। और जब खुद ही परेशान है ये तो फिर क्या करे। और बस दोनों माता पुत्री जागते रहे हम। और इसको मैंने दवाई दी है बड़ी मुश्किल से, पता है बच्चे दवाई लेते हुए बहुत वो करते हैं। और जी बस इधर मम्मी ने मावा निकाला था जो उसकी हो रही है तैयारी गाजर का हलवा बनाने की। और ये कस रहे हैं क्योंकि मैं तो आरू के पास थी, वो मुझे उठने ही नहीं दे रही थी बिल्कुल भी। और सुबह आयु भी बस ऐसे ही चला गया, उसको मतलब दूध और चाय तो बना दी थी मैंने और रोटी आटा बना दिया था, थोड़ी वो लेट गई थी आरू, और जैसे बीच बीच में थोड़ी बहुत सो रही थी तो तब जाके मैंने थोड़ा थोड़ा कर लिया था। और फिर रोटी मम्मी ने बनाई थी और आयु भी वहीं से खा लेगा थोड़ा बहुत जो होएगा, कैंटीन वगैरह है। तो जी बस मम्मी ने उसमें लास्ट में गाजर डाल दी थी। और ये इधर परेशान हो रहे हैं दोनों, ये तो खैर बैठी है जो ज़्यादा परेशान होती है, पर ये बोल रही है। और वैसे भी जब पल गिरा रहता है तो वैसे जैसे पल उठा रहता है तो गोबर वोबर करते हैं तो साथ के साथ हटाते रहते हैं, और जब गिरा रहता है फिर तो मतलब हो ही जाता है ऐसे ही, मतलब गंदगी सी हो जाती है। तो जी बस मैं कर रही हूँ इनके, देखो दो तीन पिंड किए हुए थे इन्होंने। और मम्मी बैठी है उधर चूल्हे पे और मैं अंदर से झाड़ू लगा के आ गई हूँ मैं। और जैसे आरू को मैंने दवाई दी थी तो वो बोल तो रही थी मम्मा मेरे पास लेट जाओ, फिर मैंने बोला मैं कभी आ रही हूँ बेटा, तो वो इतने में थोड़ी देर में ही सो गई क्योंकि रात को पूरी रात नहीं सो पाई थी। और देखो माँ से बढ़कर और कौन समझ सकता है बच्चे का दुख, क्योंकि होता ही है बच्चे सबसे पहले। अब आरू है ये हर टाइम मतलब जैसे कुछ होता है इसको मम्मा मम्मा ही करती है। तो जी बस इधर मैं लग रही हूँ झाड़ू लगाने में और इनके नीचे साफ कर दूँगी। और ये जो है पत्ती वैसे तो कुछ हटा लेते हैं जब गोबर डाल के आते हैं सुबह, जैसे उधर पाँव इनके अगले पैरों की साइड थोड़ी थोड़ी रह जाती है तो उसको छोड़ देते हैं, फिर उसको बाद में इधर कर देते हैं इनके पिछले पैरों की तरफ। तो जी अब मैं बस सारा कर रही हूँ और ये अब मैं दोबारा छाननी कर रही हूँ। मम्मी बैठी है अपने चूल्हे पे बस। और सर्दियों में तो होता ही है कि, और आजकल तो ठंड ऐसी हो रही है, मन करता है पूरा दिन ही चूल्हा चला के रखे। दो तीन दिन से ऐसी ठंड हो गई, बहुत ज़्यादा हो गई।
और मैंने घास डाल दिया था इनको दोनों को, अब मैं कर दूँगी सानी। और ये बैठी है इधर, इसके ऊपर बोरी डाल के रखते हैं रात को भी। और छोटी सी है तो पता नहीं, छोटी सी बच्ची है, ये भी कद में ठंड लग जाए कुछ पता नहीं चलता, तो रात में भी इसके ऊपर बोरी ही डाल के रखते हैं। और अभी देखो उतरी पड़ी है बोरी, और इसको भी घास डाल दूँगी मैं। तसले में ही रखा है, तसला साइड में। और जी बस लग रही हूँ मैं। और ये देखो आरू अभी भी सो रही है, कम से कम मैंने झाड़ू बर्तन पोछा वगैरह सब कुछ कर लिया और ये सोई रही है। और दवाई ली है तो आराम भी मिल जाएगा, जैसे बच्चा दवाई लेके सो जाए तो उससे आराम भी मिल जाता है। और देखो ये उठ उठ गई है अभी, बाथरूम करने उठी थी ये, जैसे इसकी नींद खुली थी। और फिर उधर जाके ये फिर से मतलब बोला नहीं मैंने इसकी लेट जा, क्योंकि इसको खुद ही फील हो रहा था कि थकावट सी, और बस ये बाथरूम करके और फिर जाके सो गई थी। मैंने जाके देखा था तो ये सो गई थी कंबल ओढ़ के। और ये हलवा है हमारा बन गया है और ये रख दिया है मैंने मावा ला के। मम्मी इसको ठंडा कर रही है, अच्छे से ठंडा करके तब इसमें मावा मिलाते हैं, दूध वाला नहीं बनाते हम। मैंने पहले बताया था कि दूध वाला नहीं बनाते, जैसे दूध डाल के उसमें पकाते हैं तो हम ऐसे ही बनाते हैं। और इधर रख दिया है पानी, जिसको नहाना होगा नहा लेगा। और मैं तो नहाती हूँ भाई ठंडे पानी में, चाहे टैंक का टैंक का ऊपर बाथरूम में हमारा सप्लाई नहीं है वैसा, तो जी मैं तो ठंडे में ही नहाती हूँ। और ये बन गया है हलवा हमारा। और इधर मम्मी और चले गए हैं खेत में और आरू रही है सो अभी तक। मैं नहा वहा के आ गई थी और फिर से मैं बैठ गई हूँ चूल्हे पे। और धूप का नामो निशान नहीं है आजकल, क्योंकि बिल्कुल भी धूप नहीं निकल रही, ठंड अभी होनी शुरू हुई है। और मैंने मैं कहा चलो जब चूल्हा चल ही रहा है तो क्यों ना चूल्हे पे ही बना ली जाए। और आलू गाजर कढ़ाई में बनाते हैं तो अच्छी लगती है, खुली खुली बनाते हैं। कुकर वगैरह में मुझे तो याद नहीं है मैंने कब बनाई थी कुकर में आलू गोभी, सॉरी गाजर बोला मैंने, आलू गोभी। आलू गाजर तो बना लेती हूँ मैं कुकर में, आलू गोभी तो हमेशा उसमें ही बनाती हूँ कढ़ाई में ही। तो जी बस इधर मैंने ये छोंक दी है आलू गोभी। और तब तक मैं कुछ और कर लूँगी जब तक ये बनेगी। और कपड़े वपड़े भी धो दिए थे मैंने, कपड़े भी मतलब काफ़ी सारे हो रहे थे, कुछ ये लेके आए थे और कुछ हमारे बच्चों के। तो सर्दियों में तो कपड़े धोने महाभारत होता है, ठंडी लगती रहती है। तो जी बस पानी वानी डाल के मैंने इसमें इसमें रख दिया था और ये बनती रहेगी। और इधर बन गई थी ये। और सबसे पहले मैं आरू के लिए ही एक रोटी बना के लेके आई हूँ, क्योंकि यहाँ पे अभी कोई नहीं है, मम्मी और भी नहीं आई खेत में से, बरसी लेने गए थे, दोनों गए थे ये, मम्मी भी और ये भी। और आयु भी नहीं आया स्कूल में से, और पापा जी तो आते ही लेट हैं।
तो बस मैं इसको खिला के जो भी खाएगी थोड़ा बहुत, वैसे इसके खाने में ही दिक्कत है, खाने में बहुत वो करती है ये नौटंकी सी, और अब तो खैर बीमार है तो अब तो बड़ी मुश्किल से खिलाना पड़ेगा। और ये अब मतलब जैसे ही उठी ये रो रही थी, मम्मा आ जाओ मेरे पास, तो मैंने टीवी ऑन कर दिया। मैं कहा चलो टीवी के लारे लगती रहेगी। और अभी टीवी देख रही है ये, और मैं इसको खिला रही हूँ खाना जो भी खा रही है। और अब मतलब इसको जब भी होता है तो कम से कम दो या तीन दिन की इसकी छुट्टी लगी जाती है, और खाएगी या दो चार टुकड़े खाती है। तो जी बस आप कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी। Bye bye.